पठानकोट मंडी नेशनल हाईवे पर कोटला बेड़ खट के नजजीक गुरुबार को सुभए करीब पांच बचे टूरिस्ट बस पलट गई जिसमें ये च्रालक को मामुली चोटे आई है जानकारी के नुसार गुरुबार को सुभए बेड़ खट की नजजीक पठान कोट सी कांगला की तरफ जा रही टूरिस्ट बस अचानक सड़क पर पलट गई तथा शूर सुनकर आसपास के लोग वहां आई सानी लोगों ने च्रालक को बाहर निकाला तथा उसको अस्पताल में उपचार ही तू भीचा गया गनीमत ये रही कि टूरिस्ट बस में अन्य कोई नहीं था अन्य था कोई बड़ा हाथसा हो जाता बुद्धी जीवियों ने कहा कि इस मार्क पर जगा जगया गड़े पड़े हुए हैं तथा गड़ों के कारण अकसर ही ऐसी खटनाए होती रहती है बुद्धी जीवियों ने मार्क को दुरुस्त करने की माग उठाई है लाइफटेम्स चीवि के लिए जवाली से अनील शांगू की वैट पर उठाई कोट मंडी नेशनल हाईवे पर कोटला बेड़ खट के नजजीक गुरुबार को सुभै करीब पांच बचे टूरिस्ट बस पलट गई जिसमें च्वालक को मामुरी चोटे आई है जानकारी के नुसार गुरुबार को सुभै बेड़ खट के नजजीक पठान कोट सी कागला की तरफ जा रही टूरिस्ट बस अचानक सड़क पलट गई तथा शोर सुनकर आसपास के लोग वहां आई स्थानी लोगों ने च्वालक को बाहर निकाला तथा उसको अस्पताल में उपचार ही तू भीजा क्या गनीमत ये रही कि टूरिस्ट बस में अन्य कोई नहीं था अन्य था कोई बड़ा हाथसा हो जाता बुद्धी जीवियों ने कहा कि इस मार्क पर जगा जगया गड़े पड़े हुए हैं तथा गड़ों के कारण अकसर ही ऐसी खटनाएं होती रहती है बुद्धी जीवियों ने मार्क को दुरुस्त करने की माग उठाई है कर बुद्धी जीवर्न गड़े हैं था तरह कारण टों ऐσते हैं तचक पार फिंशीं तरह कि जिद bell झारण बेहा कि माग जीवियों डिसने कारण अपाना है झाल झाल